आप सभी की फेवरेट कार कंपनी महिंद्रा मोटर्स ला चुकी है। एक शांदार खुश खबरी। इंतजार की घडियां खत्म हुई दोस्तों आपकी मोस्ट अवेटेड ऐसी महिंद्र बोलेरो का नया अवतार अब लॉंच के लिए पूरी तरीके से तैयार है। अपनी न्यू जेनरेशन दो-चार महिंद्रा बोलेरो के नया मोडल को लॉंच करने वाली है। अपनी सफलता पूर्व महिंद्र स्कॉर्पियो के जबरदस्त लॉंच के बाद अब दूसरे नंबर होने वाला है। महिंद्रा बोलेरो के नए मॉडल का लोग इस गारी के नए अवतार का काफी लंबे समय से इंतजार कर रही थे आखिरकार दोस्तों आपके इंतजार की घडिया अब खत्म होने वाली है जो की एक शांदार नए अवतार में देखने को मिलेंगी जो की बारीकियों को दीवाना तो बनाएगी साथ ही रोड पे चलते हुए इस कार्य की रोड पे काफी ज्यादा दमदार देखने में लगने वाली है इस कंपनी इस कार्य का एक नया बेस मॉडल भी लेकर आ रही है जो की साथ से आठ लाक रुपय की एक शोरूम बेस मॉडल राशी पर लौज कर आ जाएगा इस कड़ी को कंपनी ने अपने सबसे लेटेस टेकनोलोजी प्लाटफॉर्म पर बनाया है जिससे ये गारी साइज में थोड़ी बड़ी और दिखने में काफी ज्यादा हेवी और मस्कुलर लुक में आएगी ग्राहकों को अपना दीवाना बनाने वाली है भारतिय ग्राहकों की सबसे पहली पसंद महिंद्र बोलेरो ही रही है अगर हम बात करते हैं नियो 22 महिंद्र बोलेरो के डिजाइन और स्पेसिफिकेशन्स के ऊपर तो गाडी का डिजाइन पहले से ज्यादा बड़ा और साइज में काफी ज्यादा और एक हेवी लुक में हो गया है जिसे मैं आपको नया रेंडिशन फ्रंट लुक देखने को मिल जाएगा जोकी मस्कुलर डियल शांदार सेवन स्लोट मस्कुलर गिरी जिसमें आपको महिंद्रा का नया लोगो एक क्रोम के साथ नजर आएगा साथ ही साथ ही इसमें आपको दूर बैरल हेड्लैंस सेट अप और शांदार देटाइम रनिंग लाइट का सेट मिलेगा क्योंकि गाड़ी के फ्रंट लुक को एक स्पोर्टी डू आई डोंट फ्रंट बंपर में मस्कुलर लुक दे रहा है आपके साथ रेड्स साइड पे आपको डूर शेड सेट अप और एक बड़ा सा इस पेर विल कवर देखने को मिलेगा क्योंकि महिंद्रा बोलेरो की शांदार क्रोम बैजिंग में आएगा साइड प्रोफाइल में आपको ब्लैक वेडिंग साइड इंडिकेटर्स और बारा से तेरा इंच के शांदार अलोट इसका सेट मिलेगा जो की गाड़ी के लुक में चार चांद लगा रही है ये गाड़ी अप साइज में उची और दमदार लुक के साथ आपको डोग डूल टोन कलर अप्शन्स और एक हेवी मस्कुलर लुक में दिखाई देगी जो की रोड पे चलते हुए भारतियों को काफी ज्यादा अपना दिवाना करने वाली है पर हम बात करते हैं गाड़ी के इंटिरियर फीचर्स की तो इस गाड़ी में इस बारी आपको सेवन से नाइन सीटर सिटिंग कपैसिटी वाला इंटिरियर देखने को मिल जाएगा जो की प्रीमियम लेदर क्वालिटी सीट्स, वेंटिलेटेड सीट्स, आटोमेटिक सीट बेल्ट, रिमाइंडर जैसे फीचर्स के साथ आएगा इतना ही नहीं गाड़ी में दोस्तों आपको JBL के 9 साउंड स्पीकर, दसर बैग और एक शांदा, पैनारोमिक संरूफ देखने को मिल जाएगी इसके अलावा दोस्तों गाड़ी में आपको म्यूचल लाइटनिंग वाला डू यू इट ओन डैशबोर्ड, लेटिस्ट पावर स्टीरिंग वील और आटोमेटिक एसी मिलने वाला है वैसे अंदर कंट्रोल के तौर पर महिंद्रा इस गाड़ी में अपना लेटिस्ट बढ़ा तचस्क्रीन देगी जो की पूरे डैशबोर्ड को कवर करेगा इसमें आपको कई सारे 20 प्लस कनेक्टेड कार फीचर्स आप अपने वॉस कमान की गाड़ी को कंट्रोल कर पाएंगे इतना ही नहीं गाड़ी में दोस्तों सेफटी के लिए हाथ से इसमें आपको ABS, EBD, PUSHP और 2360 दिगरी कैमरा मिलेंगे गाड़ी के इस फ्रंट और रे रमे जो की आपके सफर को सेफ और आपके इंतीरियर को एक प्रीमियम अंदाज में दिखा पाने में मदद करेंगे कोई अंत में आते हैं, गाड़ी की पर्फॉर्मेंस में तो न्यू चल रहा है, महिंद्रा का ये नया मॉडल इस बारी कम्पनी के लेटेस्ट टू पॉइंट पेट्रोल जिनके साथ आएगा यानि की इसमें आपको पेट्रोल या डीजल दोनों ही देखने को मिलेंगे जो की 150 HP की पावर और 250 तक का टॉप जिनरेट कर पाने की क्षमता रखते हैं साथ ही साथ इसमें आपको 6 PMT, गैर बॉक्स और एक नया वेरियंट देखने को मिलेगा जो की कम्पनी फिटेज CNG किट आप्शन्स के साथ नजर आएगा यानि कि ये गारी 35 से 40 के MPM तक का माईलेज तो आराम से ग्रामिन क्षेत्रों में देपाने की क्षमता रखेगी वीडियो देखने के लिए थैंक्यू वेरि मच